नमस्ते दोस्तों, Puja Path Upay चैनल में आपका हृदय से बहुत स्वागत है। क्या आप भी money plant लगाने के बारे में सोच रहे हैं या आपके घर में money plant पहले से ही लगा है? तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल हो सकता है। money plant एक बहुत ही शुभ पौधा होता है, जिसके नाम से ही उसका उपयोग, उसकी व्यवहार पता चलते हैं। नाम से ही लगता है कि ये धन का पौधा है। जिस घर में money plant का पौधा चल जाता है तो उस घर में माता लक्ष्मी हमेशा अपनी कृपा बनाए रखती हैं। money plant का पौधा हमेशा ही आप अपने घर के दक्षिणी पूर्व कोने में रखें। ये दिशा वास्तु के हिसाब से इस पौधे के लिए सबसे सर्वोत्तम होती है। money plant के पौधे के पास एक आप तुलसी का पौधा जरूर लगाएँ, क्योंकि उसमें भी माता लक्ष्मी का वास माना जाता है। जब ये दोनों पौधे आप साथ में लगाएँगे तो ये बहुत ही सकारात्मक ऊर्जा से आपको भर देंगे। यदि आपने money plant का पेड़ अपने घर लगा लिया है तो आप देखेंगे कि कुछ समय में, कुछ महीनों बाद या हो सकता है कि कुछ साल बाद उसके पास एक छिपकली रहने लगती है। यदि आपके घर में भी money plant के पास छिपकली का वास हो गया है तो आप ये जान जाइए कि माता लक्ष्मी आपके ऊपर प्रसन्न हो चुकी हैं, आपके घर में उनका प्रवेश हो चुका है और आपके दिन फिरने वाले हैं। यदि आप हजार कमाते हैं तो आप लाखों में खेलेंगे। यदि उस जगह छिपकली आने लगी है तो भूल से भी आप उस गमले को उस जगह से कभी ना हटाएँ, क्योंकि उस जगह उसने अपना स्थान बना लिया होता है। यदि आप उसको हटा देंगे तो फिर उसके दुष्परिणाम भी आपको मिल सकते हैं। छिपकली भी माता लक्ष्मी के ही रूप में मानी जाती है और बहुत शुभ होती है। और जब money plant के पास छिपकली आने लगे या उसके नीचे आने लगे या उसके पास दीवार में रहने लगे तो आप ये मान लें कि आपके दिन बिल्कुल फिरने वाले हो गए हैं। माता लक्ष्मी ने आपके घर में अपना स्थायी वास बना लिया है। अब आप money plant के पास एक दीपक जलाना शुरू कर दें। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।